नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि cinndav d tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, cinndav d tablet को कैसे लेना चाहिए और cinndav d tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि cinndav d tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। सिंडेव डी एक ब्रांड नेम है। cinndav d tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। cinndav d tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सिनार्जिन 20 एमजी और डोमपेरिडोन 15 एमजी होता है। सिनार्जिन दवा चक्कर आने और उल्टी आने की समस्या को ठीक करती है और डोमपेरिडोन दवा उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और जी मिचलाना आदि समस्याओं को ठीक करने में मदद करती है। cinndav d tablet का उपयोग चक्कर आने और उल्टी आने की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा cinndav d tablet का उपयोग सफर में जी मिचलाना, उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आदि समस्याओं को रोकने के लिए या ठीक करने के लिए भी cinndav d tablet का उपयोग किया जाता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में cinndav d tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में cinndav d tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे बदहजमी होना, सिरदर्द होना, नींद ज़्यादा आना, मुंह में सूखापन होना, पेट में दर्द होना और पेट में बेचैनी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि cinndav d tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। cinndav d tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर cinndav d tablet को दिन में 2 बार लेने की सलाह देते हैं। यदि आप सफर में चक्कर आना, जी मिचलाना या उल्टी आने की समस्या को रोकने के लिए cinndav d tablet को लेते हैं तो cinndav d tablet को सफर में जाने से 2 घंटे पहले लेना रिकमेंडेड होता है। सफर में जाने वाले व्यक्तियों के लिए हर 8 घंटे बाद cinndav d tablet को लेना रिकमेंडेड होता है। cinndav d tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको cinndav d tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि cinndav d tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। cinndav d tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए और cinndav d tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि cinndav d tablet को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को नींद ज्यादा आ सकती है। पार्किंसंस डिजीज होने पर और लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर cinndav d tablet को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना cinndav d tablet को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए cinndav d tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को cinndav d tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका cinndav d tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।